किन मुद्डों पर आपका चुनाओ जो है आधारित है किन मुद्डों को लेकर चुनाओी मैदान में आप रॉतों बालों का राज नहीं है, नॉक्तों बालों का राज है, इस देश का कबरा बना के रख दिया। आपका नेता कहा है, आपका तो नेता है यजिसको वुह दाण रहे हो। पारटियों में भी अमीर लोगों कोई टिक ते मिलती है, जो चांदी का चम्मच मुँँ में लेके पैदा होता है अब देखें 35 चेनल अंबानी के हैं 50 चेनल अडानी के हैं 1500 चेनल सुभाष चंतरा के हैं आप हमारी जनता की बाच करेगा को कॉंग्रेस भी किसान नेताओं को कॉंग्रेस का एक परसेंट रोल अंडौल में हो तो बताईए लट खाये सटे साथ सो सहीर हुए कितने मुकदमे बने बाई मुकदमे बेरे पर एक पिन में बने थे 307 के बोला था एक सीट दे दो एक सीट दे दो हुड़ा कहता है नहीं एक पिने देंगे हमारे पास बोड़ तो आ रही है अपने बेटे दिपेंदर हुड़ा के लिए वो रास्ता साफ करने पे तुले में जो नेता होता है गड़बंदन महा गड़बंदन बन पाएगा खाली यह नहीं है कि मिज़ अंज़ाओं में चले गए दोसे घर से बंदन वहाँ भी और सड़क पी नमस्कार आप देख रहे हैं दा लोकल न्यूज और मैं हूँ आपके साथ सुधीर चाखड हरियाना का वो नेता जो पिछले 32 सालों से किसान और कमेरा वर के लिए सड़कों पर संघर्स कर रहा है हरियाना का वो नेता जिसकी एक आवाज पर जीटी रोड से लेकर रेलवे लाइन तक जाम हो जाती हैं हरियाना का वो नेता जिसने किसान कमेरों की लड़ाई लड़ते हुए जो ना जाने कितनी बार जेलों की यात्रा कर चुका है हरियाना का वो नेता जो नीडर भी है और लीडर भी है हरियाना का वो नेता जो अब किसानों और कमेरे वर्ग के मान सम्मान के लिए चुनावी मैदान में है जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ गुर्णाम सिंग चड़ूनी की जो कि सेयुक्त संगर्स पार्टी के सुप्रीमों हैं और भारतिय किसान यूनियन चडूनी के संस्थापक और रास्टी अध्यक्स हैं और फिलहाल पिहोवा विधानसबा जो कुर्छेतर जी लेके अंतरगत आती है वहाँ से चुनावी मैदान में हैं आज इंटर्विव होगा धाकर्ड विध सुदीर जाकर्ड में हमारे साथ सरदार गुर्णाम सिंग चडूनी जी हैं जी चडूनी जी दा लोकल न्यूज पर स्वागत है आपकर जी ठेंक चुनावी मैदान में आप देखिए मुद्दे तो अगर हम गिनवाएं मुद्दे तो मोटे तोर पर ये है कि हमारे देश में वोटों वालों का राज नहीं है नोटों वालों का राज है, पैसे से सत्ता करीते हैं, सत्ता में आके पैसा बनाते हैं, फिर पैसे सत्ता और फिर सत्ता से पैसा व्यपारी करन हो गया है राजनिती का यहां राजनिती का व्यपारी करन हो गया शिक्सा का व्यपारी करन हो गया स्वास्ते का व्यपारी करन हो गया मरीज पड़ा हुआ है डक्टर को वो ग्रहक नजर आ रहा है बच्चा को लाइक है डक्टर बनना चाहता है बननी सकता दो करोड कहां से खर्चे तो देश की जो वेवस्ता है वो ग्रीब और ग्रीब हो रहा है अमीर और अमीर हो रहा है आज हम देखें आज नौ लोगों के पास पचास करोड लोगों के बरबर समपती होगे तेएकरोड लोग देश में रात के भुखेत होते हैं बेरोजगार अपने देश को छोड़के विदेश्ठों को भाग रहा है बाहरत महाल को छोड़के सुनने की चिडिया को देश्ठी चोड़के के माइने बदलने की जरूरत है वैसे तो हम अंदोलनकारी हैं लेकिन जो कनून मनाने वाले हैं वहां पे हमारा कोई है नहीं और वो पंजी पतियों के पक्षमे कनून मनाते हैं और फिर हम उनके तड़वाने के लिए सड़कों पर लड़ते हैं हमारी वोट से बने नेता हमें लट मारते हैं हमारे से जड़ें कटवाते हैं हमारे भी मकदमे बनाते हैं ताकत उनको हम देते हैं उस ताकत का दुरूपियों को जनता भी वो दोबार करते हैं अच्छा डुनी साब मतलब सता नहीं आप ववस्था परिवर्तन की लड़ाई आप लड़ रहे हैं बिल्कुल ववस्था परिवर्तन की लड़ रहे हैं आप देखिए पिछले दस सालों में पंद्रा लाग करोड रुपया कार्परेट का माफुए बड़े अमीरों का माफ रहे हैं या बमारी का इलाज नहीं करा पा रहे हैं या अगर ये पैसा उन पर खर्च दिया जाता तो शैद देश की वस्था कुछ और होती तो आज जरूरत इस बात की है कि जहां कानून बनते हैं वहाँ पे जो किसान मजदूर हैं या चोटे दुकानदार हैं या चोटा जो आम जनता जो जिसको हम बौल देते हैं उसके नुमाइंदे नहीं जा रहे हैं उसके नुमाइंदे वहाँ पहुचाने की जऔर था है यह तो कुछ होगे कुछ खानदा नहीं कोब być या यार वो तो पार्टी की ही होता है या यहार बस और लो पार्टी को फिर टिकर देक तो उस party का कोई नेता बोल नहीं सकता क्यूंकि उसी party से उनको टिकट चाहिए फिर ऐसा क्या है चडूनी साब कि किसान कॉंग्रेस से नराज होते हैं तो बीजेपी की सरकार बना देते हैं बीजेपी से नराज होते हैं फिर कॉंग्रेस की यह जो अल्टा पल्टी चल रही है किसान और मजदूर वर्ग यह क्यों नहीं समझता कि क्यों ना अपनी ही पार्टी बनाकर खुद ही चुनावी मैदान में अपने लोगों को विधानसबा और संसद में बेजे यही तो प्रॉबलम है यही तो प्रॉबलम है उसी के लिए हम स शुरूबात कर रहे हैं कि लोगों समझो यह जिन को आप चुनके भेज़रे हो यह आपके नहीं है यह तो कांकरस के हैं यह तो बीजेपी के हैं आपका निता कहा है आपका तो निता है जिसको वोट डाल रहे हो साइद इसी वजए से जो ग्रास रूट की राजनीती है जो पांदोलनों से नेता पैदा होते थे विदान सबासंसद में पहुंचते थे साइद इसी वजए से जनता की भी तो कमजोरी है या जनता की कमी है तबी तो वो पहुंच नहीं पाते जो लड़ा है जादा कमी जनता की ही है जादा का उनके समझ में यह नहीं आता कि जो हमारे हमारे लिए लड़ रहा है जो हमारे लिए लठ पार रहा है। उसको तो हम भूल देंगे नहीं हम देंगे पार्टी को to पार्टी भर आपकी कहा है और पार्टीयों में भी अमीरे जोगों कोई ठिक्टे जो चांदी का चम्मच मूँ में लेके पैदा होते हैं। तो फिर आपके काम रिस्वत से ही होंगे ठानेदार तो निचे से कमाएगा तो जाएगा तो जनता की जैब से ही और वो हो रहा है और हमारे जनता भेरनी समझ रही है। समझाए कैसे हमारा प्रॉब्लम ये आई है कि हम उनको तक अपनी बात पहुंचाए तो पहुंचाए कैसे। बैब एक मीडिया, मेरी बात के बुरा मत मान ना, एक मीडिया से सादन होता है देश की सचाही सामने रखने का, अब वो मीडिया भी नहीं बचाए, अब आप देखे, 32 चेनल अम्बानी के हैं, 50 चेनल अड़नी के हैं, 1000 चेनल सुपास चंद्रा के हैं, अब हमारे जनता की माभुआ और किसी गरीबे तो 5,000 भी ने दी ए किसान को सान में 6,000 देते हैं और बड़ा असान मारते हैं 5,000 करोड तो एक मेंकने की हा उसके पहले उसके पहले उसके पहले भी उसके हुए ठीक है तो अब वो जिसके 1.500 चैनल है तो वो BJB की बात करेगा या वो जनता ही बात करें गहर बड़े सदानसी सोचने बड़ी बात है ये उसको एक तरह से रिस होता है अब जैसे किसान अंदोलन में लोगों ने सरकार के खिलाफ हवाज उठाई माहोल ऐसा बना कि कुछ-कुछ कॉंग्रेस के पक्स में आ गया लेकिन कॉंग्रेस भी किसान युगदान नहीं युछ रहा चाहिए तो उनको धान दोलने करना क्योंकि अगर बीजेपी ने सो वोट लिए तो नबबे तो कांग्र सबी ले लियरा थे वी बीपक्स की भुमे का उन्हों ने नभाई है ही नहीं नहीं नोटियर और टका बहु पवक्स की बहुमे का उनौ हमारे से 20 रुपे की लोग गरीद देंगा कि 50 रुपे बेचेंग कैसे चलेगा तो इसमें जो भूमी का निभाई इसमें निभाई हमने यानि किसान वर्ग ने लटकाए सड़े साथ सो सहीद हुए कितने मुकदमे बने बाई मुकदमे बेरे पे एक दिन में बने थे 307 के और 100 से ज्यादा मुकदमे इस अंदोलन के दोरा अंदर जोए थे महोल तो हमने बनाया बीजे पीसे टकराए भगाया महोल तो हमने बनाया और फैदा कांगर्स का हो गया अब कांगर्स तो हमें बिलकुल नस्दी के लगाने के लिए विराजिन उसको बोला था एक सीट दे दो एक सीट दे दो हुड़ा कहता है नहीं एक मिन देंगे हमारे पास बोड़ तो आ रही है कहीना कहीं बुपेंदर हुड़ा भी ये सोचते होंगे कि गुर्णाम सिंग चडूनी के साथ गड़ बंदन कर लिया तो वो गुर्णाम सिंग चडूनी उनसे बड़े आगे राजनिती में आगे नहीं उनका सोचना एक है कि अगर गुर्णाम सिंग राजनिती में आगा के मन में पीड़ा है कि अंदर जो वो गारे रोले करते हैं मिली भगत की अब आरे नहीं सामने साथ ने आठ सो कुछ किले जो जमीन अभी अभी जबत की हैं तो यह उड़ा के टाम का खुटाला है और उड़ा जो है यह कांगर्स का बेटा भी बठाएगा कांगर्स का बेटा करे गई तो अब जो राजनेता है चाहे वो बीज़ेपी है चाहे वो कांगर्स है उनको जो है अंदोलन कारी अगर उनके बीच में कहीं चला जाए तो दुरनों को पीड़ा होगी एक को नहीं पीड़ा होगी दुरनों को पीड़ा होगी इसलिए वो नहीं चाहते कि कोई कि सबा के अंदर कभी किसान लिडरों को बलाके को बात की किया आप आदिसी चाहिए आपको क्या तकलीफ है अगर हमारा रा जाया तो हम ये करेंगे कांगर्स ने एक मिटिंग बलाई हो तो पताइए चलो बीजे भी से तो मर्ज दूसमनी थी लेकिन कांगर्स ने कौन से नस्द पर पता चला है बैंदर सिंग हुड़ा तो सब को ही खुड़े लाइन लगाते गए हैं एक तरीके से उनके विरोधी ऐसा रोपन पर लगाते हैं अब इसको प्रवड़ा की ताकत को नहीं जानते जैसा आदमी बीजब होता है वैसे उसको फ्रकाटता हूँ और मेरे को नही की सरकार आए जो उसके हालात चल रहे हैं क्यों कंगृस वाला को कंग कंगरस वाला ही यह रहें हुगे। जिस तरीके की गूटबाजी है लौत बैह मैं यह कह रहा हूँ पिछले बार 96 त vibrator यहा थी अगर वह एक सीट चॉटला को देते यriad सीट हमें देते जिसका वे मादा खिलावी की यानि कि अपने जुबान से बाग गे डिपेंदर हैं यह कर रहा हाँ तो नो सीट जो है वो कांगर्स की आनी थी और अब पांच सीट आई तो पांच सीट जो है वो अपने आप इनोंने बीजेपी को दे दी हुड़ा की हट धर्मी ने और अब जीसे सबसे ह हुड़ा हट धर्मी कर रहा हैं मेरे ख्याल से यह कि सरकार का सत्यानाश करके हटेगा इसकी आएगी नहीं जो जो इसका हिसाब किताब चल रहा है क्यों कांगर्स के मुकावले में क्यों कांगर्सियों को भी काट रहा है ना कांगर्सी जो इसके प्रतीदवन दी हैं जो इस हुड़ागी जो कहता है और मुकर जाता है वो नेता होता है क्या बड़ी खबर है क्योंकि कॉंग्रेस में हर विधान सभा में 20-20-30 टिक्टो के दावेदार हैं और सब दिपेंदर हुड़ा बुपेंदर हुड़ा के फोटो लगाते हैं तो कहीं न कहीं उन सब को भी टिकट क है नहीं दिया है या उन्होंने पड़ी मर्जीदें भरे हैं लेकिन इसका यह है कि इसका यस में चाहिए काबलियत कंडिडेट में क्या है वो नहीं देख रहे ना बुपेंदर हुड़ा का यस में होगा उसको टिकट मिलेगी काबलियत कितनी हो उसको टिकट नहीं मिलेगी और जिस तरीके की चर्चाए हैं चड़ूनी साब की इंडिया नैसनल लोगदल पार्टी बहुचन समाज पार्टी का तो गठवंदन का एलान हो गया गुरूनाम सिंग चड़ूनी गठवंदन में कब सामिल हो जाएंगे कितनी सीठे पर बात चीच चल रही है क्या कुछ रहेगा देखिए वो अभी जो है हमने एक दो दिन में हम राए कर लेंगे उसमें वो बात करेंगे और फिल हाल तो जो है उसकी कोई कहना तो थोड़ी जल्द बाची होगी मतलब गठवंदन महा गठवंदन बन पाएगा हर्याना में तीसरा मोर्चे भी अगर सारे बीजेप और कांगर्स को छोड़ के सारे एक तरफ हो जाते ना तो उसका उची तपनता लेकिन वो भी हो नहीं रहे है उसर नहीं हो रहे है के लिए क्या योजना लेके आये हैं कि कोई ऐसा मोडल यह मैं अगर यहां विदायक यहां की जनता ने चुना तो पहिवा में सबसे ज़्यादा जो दुखी हैं लोग वो तो हैं यहां के भरष्टा चार से बहुत ज़्यादा दुखी हैं और बाकी जो यहां की वर्ष्टा है डिवेलिप्मेंट की यहां तो आप किसी सड़क पे निकल जाएए हर सड़क तुटी मिलेगी यहां आप कोई की कोई भी काम देख लीजी आप जो सरकार को कराना होता है यहां मतलब यहां तो यहां तक है कि जो लोगों की सिकायत है कि जितने जो निर्मान हुआ है ना उसमें भी समगरी सही नहीं लगी है यहां तक भरष्टा चार है और बाकी जो यहां के मुद्दे ह बिजली के बहुत कट लगते हैं कोई डिरों में बिजली अभी तक नहीं पहुँची है और जो सड़कों गड़ियों के मुद्दे हैं बहुत से मुद्दे हैं आपने तो पेहवा में भी तो अंदोलन आपने किये हैं कोई जमीन अदीगरण बहुत बहुत अंदोलन किये हैं म पिर गेह हुए हुए फ़समें किसानगी होती थी ना उसका रेंट था ना उसका मुआ जा था तो उसको हमने दो हुजार एक में अंदोलन करके शुड़वाया था और तब से लेके वो जमीन तीन फ़सली है उसमें ट्यूबल भी नहीं लगता तो उसमें रास्ता भी नहीं न चाहिए यहां पर यह बाए पास जिसके पास हम गुजर रहे हैं जिस रोड से इसके मुआफ़े की बात थी वो हमने बढ़वाया था अब भी उनका जो था बहुत से लोगों का अभी पच्ची लाक और बढ़ गया है तो वह भी हमीने करवाया अभी वैसे पूरे हर्याना भारत लेवल पर तो अंदोलन किये कि यह सपैसली पहवा में बहुता रहा हूँ यहां पे उसका निर्मान था ड्रेन के पूल का पहवे के दो हिस्से हो गए थी और वो पूर निर्मान नहीं कर रही थी उसको हमने यहां पे अंदोलन किया और करवाया बीजली के कितने कितने मुद्ध मतलब यहाँ पे हैं कितने अगर जन्ता मौका देती है तो संगर्ष फिर भी आपका समाज के लिए अपनी विdhānसआघ के लिए नई देखिए संगर्ष तो हुमारा जारी रहे गा ही हमकालि यह नहीं कि विदहानसवा में चले गए तो संगर्ष बंद ना वह बुखार उतारने की दूआई दें, वो है अंधोलन, कनोन बनाके लागो कर दिये, उस कनोन को वापिश करवाना, ठीक करवाना, तो अंधोलन से होगा, एक होता है कि वो गलत कनून बने ही ना, बुखार आये ही ना, उसको पहले ही वैक्सिन दे दी जा, बिमारी से पहले ही उसको रोक दिया जाए, वो है राजनिती, जहां बैठे हैं, जहां से बिमारी पैदा होती है, वहीं पे उसका इलाज विदानसबा में हो जाए, अभी ऐसे ये तीन संसद में बने न, अगर संसद में पास हुए, तो अंदोलन करना पड़ा, अगर ये संसद में पास ही ना होते, हमारे दस लोग वहीं पे बैठे होते, और वहीं पे लड़ मरते, तो ये सज़ब्धे साथ सो गिरवाने की जरूरत नहीं थी, हमें सजब्धे 700 किसन्नों की सह या आटो आपका निसान है और दस तारीक को आफ फोरूम बरें या नि आपके समर्थक जो पूरे पहवा से बाहर जो पूरे हर्याना में है या असपास के राजियों में वो भी सभी सभी को हम निवेदन कर रहे हैं कि सभी जो है वो दस तारीक को सुबह 10 बजे पहिवां में पहुंचे जिस तरीके से आप चुनावी पर्चार कर रहे हैं क्या लग रहा है कि आपकी टक क्न से होगी मतलब किं से आपकी टक क्न होगी फिलहाल तो जहां भी जा रहे हैं जहां हमारी टीम में जा रही है तो लोगों की समझ में बहुत अच्छी ये बैटरी है कि हाँ जो हमारी जो बात हैं हमारी जो तरक वी तरक हैं वो दूसरे जो पार्टी हैं उन से अलग है मतलब मुकाबले में आपके कौन सी पार्टी रहेगए? तेखो ये ते परमातमा जाने कौन सी रहे ये? क्यूंकि अभी समिकरन बनने है अभी तो कांगर्स का एक को टिकेट मिलेगी है कांगर्स के तीन खडेंगे वो भी देखने में आएगी क्योंकि अजादी भी तो खड़ेंगे ना तो अभी तो समीकरन बनेंगे और किसको टिकेट मिलता है इस चीज़ भी डिपेंड करता है तो उसके बाद इस समीकरन साफ तो पर आएंगे सामने देखिए ये थे हमारे साथ गुर्णाम सिंग चड़ूनी जी जिनोंने हमारी पॉलिटिकल यात्रा में हमें ब्रेकिंग अपडेट दिया है ब्रीफ किया है कि 10 सितंबर को गुर्णाम सिंग चड़ूनी अपना नोमिनेशन दाखिल करेंगे और ऐसे ही विधान सभा कवरेज क पलपल के अपडेट जानने के लिए देखते रहे हैं दा लोकल नियोज शुक्रिया